नमस्कार दोस्तों रास्तान गौवर्मेंट के उसमें ये गोशना की गई थी महिलाओं के तिये 50 परतिस्वत आर्क्षण किया जाएगा तिर्टे सेनी अध्यपक्त और उशी का आज नोटिफिकेशन आया है रास्तान सरकार मुख्यमंति जन्त परकोष्ट अंकल पत्र का एक और वादा पूरा यह वादा किया था और इस वादे को आज किर्यानविती हो गई इसका मतलब यह कि जो नक्स्ट भरती आएगी तिर्टे शेनी अध्यपक्त की लेवल वान और लेवल टू इन दोनों में 50 परतिसत पद वो महिलाओं के लिए आर्क्षित हो कि महिलाओं का और इसका इनका क्या ओरीजेंटल आरक्षिन का मतलब है जिस क्रेटेगरी में यह फाइट कर रहे है जैसे मालों OBC के जो पद आएंगे उसका 50 परतिस जनर्रल की महिला है तो जनर्रल के जो पद आएंगे उनमें 50 परतिसत रहेंगे इस आरक्षित का मतलब यह के मालों एक हजार पद आते हैं एक हजार में से 500 पद सीधे महिलाओं के और 500 पद विबाजन होंगे कैटेग्री वाइज जैसे मालों 21 परतिसत आरक्षिन है हो भी सीका तो 210 पद में महिलाएं आएगी 105 पद एक सो पांच पदाओं पर ही केवल औ और केवल पुरुष अभ्यारती इसमें हाइट कर सकता है 105 पद तो महिलाओं के लिए रिजर्व है 105 से अगर यह ज्यादा भी आ सकती ऐसा नहीं महिलाएं कम रहे पर तो अगर महिलाएं ज्यादा भी आ सकती इसका आरक्षिन ओरिजेंटर आरक्षिन का मतलब यह है कि अगर 105 पद है महिलाओं के अब 105 पद से एक्जाम दिया और मेरिट में जो जनरल लड़कों या लड़कियों के कमेंट जो मेरिट बननी उस मेरिट में 105 लड़किया आ गई तो तो अलग से इनको आरक्षिन दिया नहीं जाएगा अभी पिछली भरतियों महिला और पुरुष की ज आ चुकी है अब इनको अलग से आरक्षिन देने की जूर्थ नहीं है कि कहने का मतलब यह अब इनको अलग से 105 पद पर अगर महिलाओं नहीं आ रही है मालो 100 पद पर आई सामानिक के अंदर मतलब ओविसी के अंदर लड़के लड़कियों बराबर आगे तो आए तो पांच महिलाएं और लिए जाएगी जो जिससे क्या हो 105 हो जाए इनको 105 करनी अगर मामला ऐसा हो महिलाओं जो सामानिय पुरूष की क्रेटेगरी थी मेरिट थी जो मालो 70 परतिसे मेरिट थी उस 70 परतिसत्वें महिलाओं 120 आ गई 90 मेली आएंगे पुरूष आएंगे तो कहने गा मतलब ये अब महिलाओं के लिए ज्यादा मौके महिलाओं जो शिक्षक बनना चाहती थी उनके लिए रास्तान सरकार्ण है बहुत अच्छा देने लिया है उनके लिए बहुत फाइदे का सौधा है कि अग बविशे में उन महिलाओं के लिए तो मौके बढ़े हैं तो फूरूषों के मौके घटे हैं चाहिर ची बात एक का मौका बढ़ेगा वेकेंसी वही सरकार है वेकेंसी निर्दारित कर रखी उतने ही पदाणे जितने निचीत है पदो की संख्या मिचित है पन्तु यहां पर महिलाओं का आरे अब ज्यादा जोस के साथ तैयारी करेगी पुरूशों को अत्तोष्चाहित नहीं होना है आपको अत्तोष्चाहित होड़ा नहीं जो अपने पास मौकी उतने ही अपन लड़ सकते उससे ज्यादा आ नहीं सकते अब जो ज्यादा ज्यादा तैयारी करेगा और ज्यादा समय देगा उसी का सलेक्शन होगा बाकी को अत्तोष्चाह तोड़ेगी जुर्थ नहीं है आप जिनको सरकारी नौकरी चीए जिन जिन लोगों को सरकारी नौकरी चीए बोत आज से जुड़ जाए इर्टेशणी अध्यापक के लिए औ और आपके अब मौके कम हो गए इसलिए आपको समय ज्यादा देना पड़ेगा आपको ज्यादा अच्छी तरह से तैयारी करने पड़ेगी और ज्यादा अपना परदस्तन अच्छा करना पड़ेगा और महिलाओं के लिए खुशी की बात है कि उनके लिए 50 परसंद सरकार दे दिया है इसलिए सरकार का सुक्रिया आजा करें और अपने तैयारी को जारी रखें आने वाली जो परतियां होगी तिरतिश्रिया जब कि उनमें महिलाओं को ज्यादा मौके मिलेंगे इसी के साथ धन्यवाद